Hello friends, welcome you all in SMB EDUCORN. How are you all? Hope you all are doing great. तो आज हम class6 geography के chapter 4 that is Maps को शुरू करेंगे। तो चलिए अब हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में ग्लोब के बारे में जान लिया था and we have also learn about the advantages of globe as well. तो एडवांटेजेस तो हमने देख लिया था, लेकिन एडवांटेजेस के साथ साथ ग्लोब की कुछ डिसएडवांटेजेस भी है, तो चलिए उसे जान लेते हैं। सो ग्लोब हमारे लिए तब यूज़फुल होती है जब हम अर्थ को एज अ होल पढ़ना चाहते हैं, लेकिन जब हम अर्थ के किसी स्पेसिफिक पार्ट जैसे कि किसी particular country, state, district, town या फिर विलेज के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ ग्लोब उतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती है। इसके लिए हमें Maps की ज़रूरत पड़ती है। अब Maps की बात आ ही गई है तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि यह Maps होती क्या है। Basically a map is a representation और a drawing of the earth surface और a part of it drawn on a flat surface according to a scale. यानी कि जब हम अर्थ सरफेस या फिर अर्थ के किसी पार्ट को अकॉर्डिंग टू अ स्केल किसी फ्लैट सरफेस पर ड्रॉ या फिर यूँ कह लो कि रिप्रेजेंट करते हैं तो उसे हम मैप कहते हैं। But it is impossible to flatten a round shape completely. तो जैसा कि हम जानते हैं कि अर्थ की स्पेरिकल शेप है और हम किसी भी स्पेरिकल शेप को कंप्लीट फ्लैट नहीं कर सकते हैं, इसलिए अर्थ को फ्लैट सरफेस में बनाते वक्त चीज़ों को थोड़ी बहुत एडजस्ट कर दी जाती है। Still maps are useful to us for various purpose. जैसे कि कुछ Maps ऐसी होती है जो किसी छोटे एरिया को शो करती है और कम फैक्ट्स बताती है, तो वहीं कुछ ऐसे भी Maps होती है जो ज़्यादा एरिया को शो करती है और साथ ही ज़्यादा फैक्ट्स भी बताती है। तो हम Maps के कॉन्टेक्स्ट में यह कह सकते हैं कि Maps हम अपनी रिक्वायरमेंट और कन्वीनियंस के हिसाब से सिलेक्ट कर यूज़ कर सकते हैं। और ऐसे ही जब हम बहुत सारे Maps को इकट्ठे रख देते हैं तो उसे हम एटलास कहते हैं। एटलास बहुत सारे साइज़ और स्केल की आती है। अगर आप मैप को ग्लोब के साथ कंपेयर करोगे तो आप पाओगे कि maps provide more information than a globe, और साथ ही Maps बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स के भी होते हैं।
तो चलिए अब हम अपने दूसरे टॉपिक Types of Maps को समझते हैं। वैसे देखा जाए तो Maps की बहुत सारे टाइप्स होती है, लेकिन हम class6 के सिलेबस को फॉलो करते हुए Maps की तीन टाइप को समझेंगे, जो कि है Physicalmaps, Politicalmaps and Thematic Maps. तो सबसे पहले हम फिजिकल मैप को समझ लेते हैं। Maps showing natural features of the earth surface such as mountain, plateaus, plains, rivers, oceans, etcetera are called Physicalmaps. यानी कि Physicalmaps वह Maps होती है जो कि अर्थ की नेचुरल फीचर्स जैसे कि mountains, plateaus, plains, rivers, oceans etcetera को शो करती है और Physicalmaps को हम रिलीफ Maps भी कहते हैं। नेक्स्ट, अब हम मैप के दूसरे type that is Politicalmaps को समझते हैं। Politicalmaps वह मैप होती है जो कि वर्ल्ड के अलग-अलग cities, towns, villages, states, countries को शो करती है उसके पॉलिटिकल यानी कि राजनैतिक बाउंड्री के साथ। इस तरीके के मैप को हम पॉलिटिकल मैप कहते हैं। तो चलिए अब हम Maps की थर्ड और लास्ट टाइप जो कि है Thematic Maps उसे समझ लेते हैं। हमारे पास कुछ ऐसे भी Maps होते हैं जो कि किसी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन पर ही फोकस करती है, जैसे कि road maps, rainfall maps, forest map, map showing major industries etcetera. ऐसे मैप को हम Thematic Maps कहते हैं। And suitable titles are given on the basis of information provided in this map. यानी कि जैसे कि आपको इस इमेज में दिख रहा होगा कि यह एक इंडिया का मैप है और इसमें बताया गया है कि इंडिया के किस राज्य में कितनी बारिश होती है, इसलिए इस मैप का नाम रेनफॉल मैप है। सो आई होप कि आप लोगों को यह वीडियो बहुत अच्छे से समझ आई होगी। Thank you for watching this video. Stay tuned with SMB EDUCORN. Stay safe, happy learning.